अगे मुखमनप्री नितिश कुमार अपने कारेकाल में कामों को लेकर बेहत गंबीरता दिखाते हैं काम पूरा नहीं होने पर वैं नाराजगी भी दिखाते नजवराते अधकारियों के साथ उनके हाथ जोडते बिंती भी करते दिखते हैं कुछ ऐसा ही देखने को मिला पटना सिटी के कंगन घाट पर जहां मरीन ड्राइब के तीसरे फेश के लोकारपन के वक्त काम पूरा नहीं होने पर मुखमनप्री ने नाराजगी के साथ ही अपसरों से बिंती की सवाल यही कि आखिर अध्कारी मुखमनप्री की सुनते क्यों नहीं अरे ये क्या बिहार के मुखमनप्री नितीश कुमार ये क्या कर रहे हैं हाथ जोड़ रहे हैं मगर किसके सामने और क्या नौबत आ गए कि मुखमनप्री को किसी के सामने हाथ और पैर पकड़ने की जरूरत आन पड़ी और ये सब दोनों डिप्टी सियम बिहार विधासबा दक्ष और सांसत रवन शंकर पुरसाद के सामने हुआ हैरानी उन्हें भी हो रही है कि ये हो क्या रहा है उक्यमंत्री की ये कौन सी नई स्टाइल है कभी हाँ चोड़ते हैं कभी पैर पकड़ने की बात कहते हैं आखिर क्या चल रहा है या चलिए ये भी जानते है दरसल गाय घाट के गंगन घाट के करीब साड़े तीम किलोमेटर पुल के उपर बने सड़क लोकारफण का कारक्रम था सीम नितीश कुमार को मौझूद अधिकारी पुल और सड़क के बारे में पूरी जानकारी दे रहे थे और ये जानकर कि सब कुछ ओन टाइम है मुख्यमंतरी खुश भी थे तभी अधिकारीों ने सीम को रागुपूर पर बन रहे पुल के बारे में जानकारी दी मुख्यमंतरी ने भी पूछ लिया कि कब तक पूरा होगा अति उत्साह में अधिकारीों ने भी 2025 तक काम पूरा होने की जानकारी दे दी बस क्या था मुख्यमंत्री के चेहरे का रंग ही बदल गया अधिकारियों के पसीने छूपने लगे तभी मुख्यमंत्री ने उस अधिकारी से अपने स्टाइल में एक अपील की वरिश्ट अधिकारी प्रत्य अमरित मामले को समझ चुके थे और प्रोजेक्ट इंजिनियर को भी उन्होंने समझाया अलाकि मुख्यमंत्री ने इस अधिकारी को मीडिया के सामने खड़े कर ये भी कहलवाया कि पुल इसी साल तैयार हो जाएगा और तब जाकर मुख्यमंत्री ने उन्हें धन्यवाद दिया इससे पहले भी टियम से चुड़ी ऐसी ही अपील वाली तस्वीर सामने आई थी पुल मिलाकर मुख्यमंत्री विहार के विकासकारियों के प्रती अपनी सजगता जोता रहे हैं और सम्मंधित अधिकारियों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं जो भी काम बचा है उसे समय से पहले जरूर करवा लें आनन्दम रित्राज यूज 18 पठना सीम नितीश के अधिकारियों से हाथ जोड़कर विंती करने पर तेजस्वी ने निशान असाधा तेजस्वी ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर कहा कि इतना असहाय अशक्त, अमान्य, अक्षम, विवश, बेबस, लाचार और मजबूर कोई ही मुख्यमंत्री होगा जो बीडियो, SGO थानेदार से लेकर वरिया अधिकारियों के सामने बात बात पर हाथ जोड़ने और पैर पढ़ने की बात करता है मुख्यमंत्री नितीश कुमार की कोई सुनता ही नहीं है तेजस्वी यादव ने ये ट्वीट किया है मुख्यमंत्री नितीश कुमार को लेकर के जिस तरीके से उनने इंजीनियस के सामने हाथ जोड़ा और उनसे कहा कि आपको जो जरूरत है आप हमको बताईए कितना रिक्वेस्ट करें आप लोगों से इसी बात को लेकर के तेजस्वी यादव ने ट्वीट किया और कहा कि इतना असा हाए मुख्यमंत्री शायद ही कोई हुगा और राची से बड़ी ख़बर मिल रही है जमीन घोडाले में इडी की चापे मारी ही हो रही है अंचल कारियाले में इडी की जाँ चल रही है इडी ने कई दस्तावे जब्त किया है रजिस्टर में एंट्री के नाम पर घरवडी ही पाई गई है कांके प्रखंड कार्याले के COCI का मोबाइल भी ED ने जब्त किया है मामले में कई एहम खुलासे होने की उम्मीद है कंदेश और कांके अंचल का गट जोल के खुल तार खुल रहे ग्रामीडों के चुनाव वैश्कार के कागज भी ED ने जब्त किया है जमीन पर हो रहे अवैद कबजे को लेकर ग्रामीड ने चुनाव का वैश्कार किया था ग्रामीडों का आरोप यह है कि अंचल कार्याले और पुलिस मामले की लीपा पोती कर रहे है तो बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं सियो, सियाई का मोबाइल जब्त कर लिया गया है कमलेश और कांके अंचल का गट जोड के जो तार है वो खुल कर सामने आ रहे हैं जमीन गोटाले में ED की एच्छापे मारी अंचल का रियाले में ED जाच कर रही है जारखन में विदानसवा चुनाओं के सरगर्मियों की बीच बड़े भाई, चोटे भाई की चर्चाप फिर से होने लगी है जमेम ने चुनाओं से पहले बड़ा ऐलान कर दिया है तो कॉंग्रेस और आरजेरी ने भी अपना-पना दावा किया है जारखन में बड़ा भाई, छोटा भाई कौन? चुनाओं से पहले जेमेम का बड़ा दावा कॉंग्रेस और आरजेरी ने भी लगाया जोड जैसे ऐसे विधान सबा चुनाओं का समय नस्दी का आता जा रहा है राजनितिक पार्टियों की दावितारी का दोर तीज उता जा रहा है इन सब के बीच जेमेम ने चुनाओं की गोशना से पहले ही ये साफ कह दिया है कि वो इंडिया गटबंधन में बड़े भाई की भूमिका में होगा जो जानाधार जिस पार्टि का जिस रूप में है उस हिसाब से सीटों का बटवारा होगा और आप भली भाती जानते हैं कि जाहरखन में विधान सबा के चुनाओं में हम बड़े भाई की भूमिका में रहते है विनेबिलिटी फैक्टर बहुत बड़ा एक विशे है इन सभी विशेयों पर बात होगा आपस में बात होगी हमारे गटबंधन दल के आला नेताओं के बीच बात होगी और जो वास्तवी किस्तिती है धरातल किस्तिती है कौन कहां से जीट सकता है कौन मजबूत इस्तिती में है उस आधार पर शिटों का बटवारा होगा जेमेम के एलान के बाद इंडिया गटबंधन में शामिल कौंग्रिस और आरजडी जैसे सयोगी दलों की बेचैनी भी बढ़ गई दोनों दलों को डर है कि बड़ा भाई बनने के जित कर रही जेमेम कहीं उनके हिस्सों की सीटों पर भी दावाना कर दे इसलिए कौंग्रिस और आरजडी दोनों दलों ने सभी एक्कशी सीटों पर चुनाव की तयारी करने का एलान करके टेंशन बढ़ा दी है कौंग्रिस पार्टी एक्क्यासी सीट पे बहुत ही मजबूती के साथ काम कर रही है और हर बुत पे उसको और मजबूत किया गया है तो हमारे लोग तो 81 पे बहुत मजबूत है क्योंकि एक राजनेतिक दल होने के नाते हैं हम लोग 81 सीट पे बहुत ही बेहतर तरीके से मजबूती से तैयारी कर रहे है रहा सवाल गडबंधन का तो जाहिर सी बात है गडबंधन में हमने चुनाव लड़ा सरकार भी गडबंधन में चल रहे है तो मिल बैठ करके यह सारी चीजें तैय होंगी कि कौन कितने सीटों पे लड़ेगा इंडिया गडबंधन के घटक दलों की दाविदारी के बीच बीजेपी ने कहा है कि लोग सवाचुनाव पर नाम ने साफ कर दिया कि विधान सवाचुनाव में गडबंधन का सफाया होने जा रहा है विधान सवाचुनाव की घोशना में भले ही देर है पर जेमेम की दाविदारी ने कॉंग्रेस और आर्ट जेडी की फेचनी जरूर बढ़ा दी है निउसीडिन समभात ताता संजे सिनहा की रिपोर्ट और मुंबई में रिलाइंस इंडरिस्ट्रीज के श्यर्मैन मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी की श्यादी से पहले शिर्फ शक्ती पूशा रखी गई और ये पूशा मुकेश अंबानी के घर एंटिलिया में की गई शादी समारों के लिए मुकेश अमबानी के घर को भब तरीके से सजाए गया